हेलो बच्चों, welcome back to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम लोग सुभाषितानी चैप्टर, जो कि कक्षा सेवन का चैप्टर फर्स्ट है, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सुभाषितानी अर्थात सुंदर कथन या सुंदर वचन। पहला श्लोक है, पृथ्व्यां त्रीणि रत्नानि जलमन्नं सुभाषितं मूढ़े पाषाणखण्डेषु रत्नसंज्ञा विधीयते। अन्वयः, पृथ्व्यां त्रीणि रत्नानि सन्ति, जलमन्नं सुभाषितं च मूढ़े पाषाणखण्डेषु रत्नसंज्ञा विधीयते। पृथ्व्याम अर्थात पृथ्वी पर, त्रीणि तीन, रत्नानि रत्न, संति हैं, जलमनम जल और अन्न, सुभाषितम सुंदर कथन, और च और मूढ़े मूर्खों के द्वारा, पाषाण खंडेशु अर्थात पत्थर के टुकड़ों में, रत्न संज्ञा रत्नों का नाम विधीयते किया गया है। अर्थात पृथ्वी पर तीन रत्न हैं, जल, अन्न और सुभाषित, जल, अन्न और सुंदर कथन। परंतु मूर्खों के द्वारा पत्थर के टुकड़ों को रत्नों की संज्ञा दी गई है। जो मूर्ख हैं वो पत्थर के टुकड़ों को रत्न की संज्ञा देते हैं, अर्थात मूर्ख लोग पत्थर के टुकड़ों को रत्न समझते हैं, जबकि असली रत्न तो जल, अन्न और सुभाषित है। तो चलिए नेक्स्ट। सत्येन धार्यते पृथ्वी सत्येन तपते रवि सत्येन वाति वायुश्च सर्वसत्ये प्रतिष्ठितम्। अन्वय इसका इस प्रकार है, सत्येन पृथ्वी धार्यते सत्येन रवि तपते सत्येन वायुश्च वाति सर्वसत्ये प्रतिष्ठितम्। अर्थात सत्येन सत्य से, पृथ्वी धरती, धार्यते धारण करती है, सत्येन सत्य से, रवि सूर्य, तपते तपता है, सत्येन सत्य से, वायुश्च वायु और वाती बहती है, सर्वम सब कुछ, सत्य सत्य में, प्रतिष्ठितम स्थित है। अर्थात सत्य से पृथ्वी धारण करती है, सत्य से ही सूर्य तपता है, सत्य से ही वायु बहती है, अतः सब कुछ सत्य में ही स्थित है। चलिए नेक्स्ट।
दाने तपसि शौर्ये च विज्ञाने विनये नये विस्मयो न हि कर्तव्यो बहुरत्ना वसुंधरा। इसका अन्वय इस प्रकार है। दाने तपसी शौर्ये विज्ञाने विनये नये च विस्मयो न हि कर्तव्यो यतो हि वसुंधरा बहुरत्ना अस्ति। दाने अर्थात दान में, तपसी तपस्या में, शौर्य अर्थात शौर्य में, विज्ञान विज्ञान में, विनय विनम्रता में, च और नए नीति में, विस्मयो अचंभा, न नहीं, ही निश्चित रूप से कर्तव्य करना चाहिए, यतो ही क्योंकि, वसुंधरा पृथ्वी, बहुरत्ना अनेक रत्नों वाली, अस्ति है। अर्थात दान में, तपस्या में, शौर्य में, विज्ञान में, विनम्रता में और नीति में आश्चर्य नहीं करना चाहिए, क्योंकि पृथ्वी अनेक रत्नों को धारण करने वाली है। क्या करने वाली है? अनेक रत्नों को धारण करती है। अर्थात पृथ्वी अनेक अद्भुत वस्तुएं, पृथ्वी पर अनेक अद्भुत वस्तुएं हैं। अतः दान, तप आदि कुछ ही वस्तुओं पर आश्चर्य करना उचित नहीं है। तो चलिए नेक्स्ट। सद्भिरेव सहासित सद्भिः कुर्वितं संगीतं सद्भिर्विवादं मैत्री च नासद्भिः किंचित् अदाचरेत। अर्थात सद्भिरेव सज्जनों के साहसित साथ ही बैठना चाहिए। सद्भिः ससंगति कुर्वित सद्भिः सज्जनों के सह साथ संगति अर्थात संगत, कुर्वित अर्थात करना चाहिए। सद्भिर्विवादम मैत्री च अर्थात सज्जनों के साथ ही विवाद, सद्भिर्विवादम अर्थात सज्जनों के साथ विवाद, मैत्री मित्रता, च और कर्तव्यम करनी चाहिए। ना सद्भि दुर्जनों के साथ सह साथ किंचिता चरित अर्थात व्यवहार नहीं करना चाहिए। अर्थात हमें सज्जनों के साथ ही बैठना चाहिए, रहना चाहिए, सज्जनों के साथ ही संगति करनी चाहिए, सज्जनों के साथ ही विवाद और मित्रता करनी चाहिए। दुर्जनों के साथ बिल्कुल भी व्यवहार नहीं करना चाहिए और उनसे मतलब दूर, जो दुर्जन रहते हैं उनसे मतलब जिनका व्यवहार अच्छा नहीं होता है उनसे दूर रहना चाहिए और हमें खराब व्यवहार किसी के साथ नहीं करना चाहिए।
धन धान्य प्रयोगेषु विद्यायाः संग्रहेषु च आहारे व्यवहारे च त्यक्तलज्जः सुखी भवेत्। धन धान्य प्रयोगेषु विद्याः संग्रहेषु च आहारे व्यवहारे च त्यक्त लज्जः सुखी भवेत्। अर्थात धन धान्य प्रयोगेषु, धन और धान्य के प्रयोग में, विद्याया विद्या के, संग्रहेषु संग्रह में, च और, आहारे भोजन में, व्यवहारे व्यवहार में, च और, त्यक्त लज्जा लज्जा नहीं करना या संकोच नहीं करना, सुखी अर्थात सुखी भवेत अर्थात रहता है। अर्थात धन धान्य के प्रयोग में, विद्या के संग्रह में, आहार अर्थात भोजन में और व्यवहार में जो व्यक्ति लज्जा संकोच नहीं करता है वह सुखी रहता है। मतलब इन सब के प्रयोग में जो लज्जा नहीं करता है वह खुशी रहता है, यही कहने का अर्थ है। धन ये सब विद्या के प्रयोग में, धन के प्रयोग में। तो चलिए नेक्स्ट। क्षमा वशीकृति लोके क्षमया किं न साध्यते शांति खगः करे यस्य किं करिष्यति दुर्जनः। इसका अन्वय इस प्रकार है। क्षमा वशीकृते लोके क्षमया किं न साध्यते यस्य करे शांति खगः अस्ति दुर्जनः तस्य किं करिष्यति, अर्थात किमपि न। क्षमा वशीकृते लोके, क्षमा अर्थात माफ करना, वशीकृते अर्थात सबसे अच्छा, मतलब सबसे बड़ा वशीकरण है, लोके अर्थात संसार में, क्षमया क्षमा से, किम न साध्यते क्या नहीं साधा जा सकता, अर्थात अगर हम क्षमा किसी से मांग लें तो क्या नहीं किया जा सकता। यस्य अर्थात जिसके, करे अर्थात हाथ में, शांति खगा अर्थात शांति रूपी तलवार है, अस्ति है, दुर्जन दुष्ट, तस्य उसका, किम क्या, करिष्यति करेगा, अर्थात किमपि न अर्थात कुछ भी नहीं। तो इसका अर्थ इस, यह है कि इस संसार में क्षमा सबसे बड़ा वशीकरण है। क्षमा से क्या नहीं साधा जा सकता। किसी को अगर आप क्षमा करते हैं तो उससे क्या नहीं साधा जा सकता। या फिर अगर आप किसी से क्षमा भी मांगते हैं तो अगर आपकी गलती है या नहीं है, कोई अगर गुस्सा में आप उसे क्षमा मांग लेंगे तो उसका गुस्सा थोड़ा कम हो जाता है। उसी प्रकार यहाँ कह रहा है कि अगर आप किसी को क्षमा कर देते हैं तो बहुत क्षमा से क्या नहीं साधा जा सकता। जिस व्यक्ति के हाथ में शांति रूपी तलवार है, मतलब जिस व्यक्ति के हाथ में एकदम शांति रूपी तलवार है, दुर्जन उसका क्या कर सकते हैं, मतलब दुर्जन लोग उसका क्या करेंगे। अर्थात क्षमा से हर कार्य संभव है और जो व्यक्ति शांत रहता है उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अर्थात अगर आप शांत हैं तो आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, लेकिन अगर आप क्रोध में, आप में बहुत ज़्यादा क्रोध है तो आपको लोग क्रोध दिलवाकर आपका मतलब जो चाहे आपसे क्रोध में, क्योंकि आप अपना आपा खो देते हैं तो आप कुछ भी कर सकते हैं। तो ये चैप्टर समाप्त हो गया। अब हम नेक्स्ट चैप्टर में मिलेंगे। तो thank you for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों में ज़रूर भेजिएगा और कमेंट बॉक्स में जहां आपको नहीं समझ में आया कमेंट कीजिएगा। मैं फिर से एक बार आपको या तो लाइव में आके समझा दूंगी या तो आपको एक और वीडियो बना दूंगी जिसमें आपको जो जो नहीं समझ में आया होगा उसको मैं डाल दूंगी। तो thank you for watching. अब मेरा एक और चैनल है, आप उसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, जिसका नाम है all in one classes by Roops. तो thank you. मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी।